हेलो दोस्तों तो आज हम बनाएँगे bael का sharbat। तो इसे हम फ्रिज में स्टोर भी करके रखने वाले हैं। तो आइए हम bael का sharbat बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने चार से पाँच बेल ले लिए हैं। ये हम छोटे बड़े बेल हैं, ये हमने घर पे ही तोड़े हैं। इसके किसी चीज़, भारी चीज़ की मदद से हम तोड़ लेंगे। और ये देखिए बिल्कुल अंदर से सॉफ्ट है, ऊपर से सख्त और अंदर से सॉफ्ट, बहुत ही आसानी से टूट जाता है ये। तो चम्मच की मदद से हम इसे निकाल लेते हैं सारा बेल। इस तरह से हम चम्मच को घुमाते हुए निकाल लेंगे। और जो इसका छिल्लड़ होता है उसमें भी काफ़ी सारा पल्प ना जुड़ा होता है अच्छी तरह से, गुद्दा सा। तो इसे हमने खुरच खुरच के निकाल लेना है। तो एक बेल मेरा ख़राब निकल गया तो पल्प मेरा थोड़ा कम रह गया, तो इस पर थोड़ा सा हम पानी ऐड कर देंगे एक गिलास के करीब। तो इसे हाथ से हम अच्छी तरह से मसल लेंगे। हाथ से मसलने से ये होगा कि हमारा bael का sharbat कड़वा नहीं होगा, क्योंकि इसमें बीज होते हैं। तो हम साथ में लोहे की छन्नी से मदद से हम इसे छान लेंगे। जो सारा वेस्ट सामान है वो हमारा इस छन्नी में रह जाएगा और जो हमें चाहिए जूस, बेल का जो हमें जूस चाहिए वो निकल जाएगा। अच्छी तरह से हम इसे दबा दबा के निकाल लेंगे। तो इसी तरह से मैं दूसरा बैच भी ले लूँगी और इसे भी अच्छी तरह से छान लूँगी। Bael का sharbat दोस्तों ये बहुत ही गर्मियों के लिए ठंडा होता है, पेट में, पेट के लिए इतनी ठंडक वाली चीज़ है ये। बहुत ही आसानी से बन भी जाता है, ज़्यादा मुश्किल नहीं होती इसे बनाने में। तो इसमें थोड़ा सा हम पानी और डाल देते हैं ताकि अच्छी तरह से जो इसमें जूस और बेल का रह गया है वो अच्छी तरह से निकल जाएगा। इसको दबा दबा के अच्छी तरह से हम छान लेंगे। तो इसी तरह से आपने अगर पीना है तो आपने क्या करना है, एक गिलास लें, उस पर आप दो बड़े चम्मच bael का sharbat डाल दें और इसके बाद इसमें स्वाद के अनुसार जितना आपको मीठा चाहिए शुगर डाल दें और काला नमक ऐड कर दें। थोड़ा सा इसमें भुना हुआ जीरा भी डाल सकते हैं और इसमें थोड़ा सा नींबू का रस भी निचोड़ सकते हो, आधा नींबू का रस इसमें निचोड़ दें और आइस डाल के इसे ठंडा ठंडा सर्व करें। तो ये देखिए हमारा बिल्कुल ये आसान सा bael का sharbat तैयार हो गया है। तो इसे स्टोर करके कैसे रखें, अब आती है बारी हमें इसे स्टोर करने की। तो स्टोर करने के लिए इसके क्या करना है, जो हमारा जूस जो बचा था बेल का शरबत और उसे हमने गैस पे चढ़ा दिया है और इसे अच्छी तरह से उबालना है। तो इस पर डेढ़ आधा किलो जितना ये होगा बेल का शरबत तो इस पर मैंने एक कटोरी चीनी ऐड कर दी है। मीठा हम इसमें तेज़ ही रखेंगे तभी तो हमारा आगे शरबत बन पाएगा ना तो इसीलिए हमने एक कटोरी चीनी रखी है इस पर तो इसको अच्छी तरह से उबाली आने देंगे और इसको हमने थोड़ी सी चाशनी टाइप बनाना है, ज़्यादा भी चाशनी नहीं करनी हमने। तो ये देखिए अब इस पर हम तो इस पर हम डालेंगे काला नमक, आधा चम्मच काला नमक ऐड कर देंगे। और इसके बाद साथ ही में हम डालेंगे इसमें सफ़ेद नमक, ये भी थोड़ा सा ले लें। और इस पर डालेंगे एक चम्मच भुना हुआ जीरा। भुना हुआ जीरा है ये, हमने तवे पे इसे रोस्ट किया है और इसे कूट लिया है तो ये भुना हुआ जीरा बन जाता है। तो इससे हमारा जूस में बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। आप जब दिल करे आप इसे फ्रिज से निकालें और जूस बना लें, बहुत ही आसानी से बन जाता है ये जूस। तो व्यूज़ आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है तो प्लीज़ मुझे लाइक किया करें और कमेंट किया करें और मुझे बताया करें कि आपको कौन सी वीडियो अच्छी लगी है मेरी। तो मुझे लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो ये थोड़ा सा चिपचिपापन हो रहा है, थोड़ी सी चाशनी टाइप नहीं बनी है तो इसे थोड़ा सा और ज़्यादा करेंगे हम। पाँच मिनट और थोड़ा सा इसे हम उबाल लेंगे। तो ये थोड़ा सा फ़र्क पड़ गया है, आगे से गाढ़ा होने का लगा है। ठंडा होगा तो उसके बाद और भी ये गाढ़ा हो जाएगा। तो आप इसे थोड़ा सा और दो तीन मिनट पका के उसके बाद हम इसे गैस बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद इसे हम अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे। तो इसे हम बिल्कुल जब ठंडा हो जाए तभी इस पर हम दो से तीन चम्मच नींबू ऐड करेंगे। दो तीन नींबू है ये, दो तीन नींबू हम इसमें ऐड करेंगे। साथ ही इसका खट्टापन, थोड़ा सा खट्टा मीठा का स्वाद आएगा ना जूस में तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो आपको मैं बताती हूँ इसे स्टोर करके कैसे रखना है। तो ये देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है आगे से।
इसे अच्छी तरह से ठंडा करके हम इस पर डाल देते हैं। कांच की बोतल में ऐड स्टोर करके आप रख सकते हैं शरबत को एक महीने तक। जब भी आपको ज़रूरत पड़े इसे तो आप वैसे तो रोज़ ही पी लें, गर्मियों में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जब पेट में गर्मी हो जाती है तो इसे पीना बहुत ही ज़रूरी है, अच्छी बात है। तो इस पर हम एक गिलास लेंगे, उसमें कुछ बर्फ़ की टुकड़ियाँ डाल देंगे और इस पर हम शरबत डाल देंगे। आपको किसी भी चीज़ की इसमें कमी नज़र आए तो आप इसमें नमक वगैरह ऐड कर सकते हैं, नींबू और ऐड कर सकते हैं बाद में स्वाद के अनुसार। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है प्लीज़ मुझे लाइक करना ना भूलें, कमेंट करें और शेयर करना ना भूलें। एंड थैंक यू इस तरह से वीडियो देखने के लिए।